mithun chakraborty, जिनका जन्म 16 जून 1950 को कोलकाता में हुआ, जो mithun chakraborty के रूप में एक प्रसिद्ध भारतीय अभिनेता, गायक, निर्माता, लेखक, सामाजिक कार्यकर्ता, उद्यमी और राज्यसभा संसद सदस्य हैं। फिल्म उद्योग में उनकी यात्रा उल्लेखनीय संघर्षों और सफलताओं से भरी हुई है। mithun को छोटी उम्र से ही अभिनय का शौक था। अपनी शिक्षा पूरी करने के बाद वह अभिनेता बनने के अपने सपने को पूरा करने के लिए पुणे में भारतीय फिल्म और टेलीविजन संस्थान में शामिल हो गए। वित्तीय कठिनाइयों का सामना करने के बावजूद उन्होंने प्रयास किया और अभिनय में डिग्री के साथ स्नातक की उपाधि प्राप्त की। मुंबई जाने पर mithun को तीव्र प्रतिस्पर्धा और स्थापित अभिनेताओं के प्रभुत्व के कारण भूमिकाएं हासिल करने में महत्वपूर्ण चुनौतियों का सामना करना पड़ा। जब उनके पास रहने की जगह नहीं होती थी तो वह अक्सर समुद्र तटों और बेंचों पर सोते थे। उन्हें सफलता मृणाल सेन द्वारा निर्देशित फिल्म मृगया से मिली, जो 1976 में रिलीज हुई थी, जिसमें उन्होंने एक आदिवासी व्यक्ति का किरदार निभाया और सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार जीता। इस सफलता ने उनके लिए मुख्यधारा के हिंदी सिनेमा के दरवाजे खोल दिए। 1970 और 1980 के दशक के अंत में mithun डिस्को डांसर जैसी फिल्मों में अपने डिस्को डांसर व्यक्तित्व के साथ एक सनसनी बन गए, जो न केवल भारत में बल्कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी एक बड़ी हिट बन गई। अपरंपरागत भूमिकाओं के साथ उनके नृत्य कौशल ने उन्हें सभी जनसांख्यिकी के दर्शकों का प्रिय बना दिया। mithun ने 1980 और 1990 के दशक में एक्शन से लेकर ड्रामा और रोमांस तक विभिन्न शैलियों की कई सफल फिल्मों में अभिनय किया। उनकी उल्लेखनीय फिल्मों में वांटेड, डेड और अलाइव, प्यार झुकता नहीं, घर एक मंदिर, अग्निपथ और जल्लाद शामिल हैं। 2000 और उसके बाद भी mithun ने उद्योग में अपनी मजबूत उपस्थिति बनाए रखते हुए विभिन्न भाषाओं और शैलियों की फिल्मों में अभिनय करना जारी रखा। उन्होंने रियलिटी शो में जज के रूप में टेलीविजन में भी कदम रखा, जिससे उनकी लोकप्रियता और मजबूत हुई। mithun chakraborty को कई प्रतिष्ठित पुरस्कारों से सम्मानित किया गया है, जिनमें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए तीन राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार, फिल्म फेयर पुरस्कार और भारतीय सिनेमा और संस्कृति में उनके योगदान के लिए मान्यता शामिल है। अभिनय के अलावा mithun सामाजिक कार्यों में भी शामिल हैं और संसद सदस्य रह चुके हैं।
उन्होंने होटल और रिसोर्ट्स में रुचि के साथ उद्यमिता में भी कदम रखा है। mithun chakraborty की एक संघर्षरत अभिनेता से बॉलीवुड आइकन तक की यात्रा उनकी लचीलापन, बहुमुखी प्रतिभा और दर्शकों की पीढ़ियों के बीच स्थायी लोकप्रियता को दर्शाती है। भारतीय सिनेमा और संस्कृति में उनका योगदान महत्वपूर्ण है, जिसने उन्हें उद्योग जगत में एक प्रतिष्ठित व्यक्ति बना दिया है। mithun chakraborty की जीवन कहानी न केवल महत्वाकांक्षी अभिनेताओं को प्रेरित करती है, बल्कि विपरीत परिस्थितियों में भी अपने सपनों को हासिल करने में दृढ़ता और जुनून की शक्ति का प्रमाण है। और भी फिल्म स्टार के बारे में जानने के लिए हमारे वीडियो देखें और हमारे चैनल HISTORICAL BHARAT को सब्सक्राइब और शेयर करें।